तो नमस्कार दोस्तों, खेती badi channel में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं मुकेश कुमार। दोस्तों आज आप सभी को बताऊंगा इस वीडियो में बादाम के 10 से 12 साल जो पेड़ हमारे पास है, जैसे कि मैं आप सभी को बताया था 10 साल का पेड़, वैसे दोस्तों हमारे पास 12 साल का पेड़ है ये। और किस तरह से है ये, इसमें क्या गलती हुई है, बादाम का पेड़ कैसे लगाना चाहिए, बादाम का पेड़ लगाने का सही तरीका क्या होता है, लगाने से पहले हमें सोचना चाहिए कि कहाँ पे लगाना चाहिए, कैसे लगाऊँ। बहुत ऐसे लोग भाई जल्दीबाजी करते हैं और हमारे यहाँ भी लगाया गया है, जो कि हम नहीं थे इधर, हमारे आने से पहले लगाया गया था 2 साल पहले। आज ये 12 साल से ऊपर का हो गया है पेड़, लेकिन इसमें कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। हमने बहुत खर्चा किए, बहुत मेहनत किए, जब भी खोदे तो पत्थर ही निकलता है और उसके बाद में इसमें हमें गलती जो भी किए हैं हम लोगों झेलना हमें पड़ रहा है। तो इसलिए मैं सोचा आप सभी को बता दूं कि भैया बादाम लगाने से पहले ध्यान दो, क्या क्या चीज़ का ध्यान देना है, क्या चीज़ का नहीं ध्यान देना चाहिए, कैसे लगाना चाहिए, हम आप सभी को बताएंगे दोस्तों इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखें, अगर पसंद आए तो लाइक करें, अगर दोस्तों चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ताकि दोस्तों खेती बाड़ी संबंधित या फूड संबंधित मैं जो भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो चलिए दोस्तों दिखाते हैं जो हमारे पास 12 साल का पेड़ है, इसमें अभी क्या हो रहा है और क्या क्या गलती की गई है, हम आप सभी को भी दिखाते हैं कि इसमें क्या गलती हुई है। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं हमारे 12 साल का पेड़ है और ये दोस्तों वो बादाम है जो हाथ से फोड़ा जाता है, जैसे कि ये, ये हाथ से फोड़ता है ये बादाम। ये बादाम इसमें है, ऐसा नहीं है कि बादाम नहीं है, लेकिन वो चीज़ इसमें नहीं मिल रहा है। ये देखो बादाम जो भी है ठीक है, ये बादाम ठीक है, लेकिन दिक्कत कहाँ पे है, ये पेड़ देखो 12 साल का है, ये पेड़ की मोटाई देखो ना, कोई ख़ास जगह है, मतलब जगह बहुत अच्छी है लेकिन सही जगह नहीं लगाया गया है। मिट्टी देखने में बहुत अच्छी है, ये सब मिट्टी हम बाहर चला के इसमें डाला है, ठीक है, लेकिन लगाया कहाँ गया है देखो, ये जगह देखो, अभी नीचे जाके दिखाते हैं आपको, ये पौधा देखो क्या हो रहा है, ठीक है। तो ये सब पौधे में क्या हो दोस्तों, ये जो पौधा है ये दीवार उठाई गई है, दीवार उठाने के ऊपर ये क्या हो, टोटल नीचे पत्थर भरा हुआ है। जैसे इधर देखो ये पूरा पत्थर है, ये पूरा पत्थर है। ये पौधा हमारा देख रहे हैं 1.5 साल का है ये, लेकिन इसमें क्या पोजीशन है, नीचे पूरा पत्थर है, जब हम खोदते हैं तो पत्थर निकलता है। देखो ये 1.5 साल का पेड़ है और यह जो है 6 साल का है। आप नहीं मानोगे ये 6 साल का पेड़ है, हमने इसको काफ़ी गड्ढा खोद के लगा है, लेकिन क्या नीचे जन में पत्थर आ गया। जैसे तो देखो पत्थर बगल में पत्थर है ना, तो पत्थर वाली जगह पे नहीं लगाना चाहिए, या तो फिर लगाओ थोड़ा सा गड्ढा खोद के लगाओ, या तो फिर इसकी दवा आती है उसको डालो तब जाके पौधा चलेगा। बहुत ऐसे लोग करते हैं ना जल्दबाजी। ये जो है हम आए थे तब लगा हुआ था, 2 साल पहले लगाए हुए थे, और ये जो इतने पौधे हैं सब हमारे आने से पहले लगाए गए थे, लेकिन कुछ पौधा नहीं चले। जैसे कि इधर देख रहे हो ये पौधा ताबान हो रहा, ख़राब हो रहा, तो इसको क्या करें, चेंज करेंगे। जैसे कि ये देखो सारे पौधे ख़राब हो रहे हैं, ये पौधे सब ख़राब हो गए थे, सब हम दोबारा लगाए लेकिन फिर भी नहीं चल रहा है। ये 6 साल का है, तो कुछ उम्मीद जगी कि आज जब 6 साल में इतना हुआ तो कुछ को लगाना चाहिए। हमने कई बार कोशिश की कि पौधा यहाँ से हटा के दूसरा कुछ बैठाते हैं, लेकिन लोग बोलते हैं कि नहीं भाई हमें यहाँ बादाम ही चाहिए, क्योंकि यहाँ घर के सामने है, तो लोग तोड़ते खाते रहते हैं, अपना मस्त रहते हैं। और ये पौधा कोई से बताओ कि आज 6 साल का, 8 साल का, 10 साल का पेड़ है, कोई मानता नहीं, क्योंकि हमारे पास जैसे आप सभी को दिखाए हैं 8 साल का पेड़ कितना भारी है, अभी फिर दिख-, दिखाने इस वीडियो में।
आठ साल कितना भारी पेड़ है, लेकिन ये सब पेड़ देखो नीचे से काटा भी गया, लेकिन फिर भी नहीं चलता। हमने सोचा कटिंग किया कि हो सकता सिंगल आए तो बढ़िया जाए, लेकिन कटिंग किया देखो यहाँ से, फिर भी वही बात है, कोई बदलाव नहीं आया। ये देखो ये सब पेड़ से अगर किसी बोलो यार ये आठ साल का पेड़ है तो बोलेगा तुम पागल है, आठ साल का पेड़ ऐसा थोड़ा ना होता है। वो आठ साल का पेड़ अभी दिखाएंगे आपको, बोलोगे हाँ ये पेड़ सही है। ये सब पेड़ देखो, ये पेड़ को हमने कटिंग किया था यहाँ से, यहाँ से कटिंग किया था तो थोड़ा सा सही हुआ है, ठीक है। लेकिन अगर किसी से बोलो कि यार ये आठ साल वाला पेड़ है, आठ साल में इतना बादाम आता है, मैं बादाम दो चार दस बादाम आता है, बाकी नहीं आता है। दो साल से बहुत जगह इसमें मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा दवाई करते हैं तो जाकर थोड़ा सा सुधार हुआ। देखो ये दो साल से बहुत ज़्यादा इसमें हम मेहनत किए हैं, पाँच डालते हैं, गोड़ाई करते हैं, इसमें नीचे पत्थर भी निकाले हैं। ये देखो इस पत्थर से निकलते हैं, गड्ढा से खोदते ही निकलते हैं, टोटल पत्थर इधर निकलता है। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि जहाँ पे ज़्यादा पानी भरा हो वहाँ पे बादाम लगाओगे तो सूख जाएगा, ज़्यादा पत्थर है तभी बादाम नहीं चलेगा, क्योंकि गड्ढा खोद के लगा दे दे तो फिर छुट्टी, बोलते यार बादाम तो लगा दिया, लेकिन नहीं भाई ज़्यादा पत्थर है बादाम नहीं चलने वाला है, क्योंकि आठ साल का पेड़ कोई से बोलोगे तो बोलेगा यार ये अच्छा नहीं है, ठीक है ना। दस साल का, बारह साल का और आठ साल वाला पेड़ हमारा देखो कितना बढ़िया है। ये सब कुछ बोलोगे छः साल का तो बोले यार छः साल में क्या है, है ना। इस छः साल के पेड़ में कोई मानेगा नहीं मानेगा, क्योंकि जो हिसाब से हमारा आठ साल का पेड़ है। अभी बताओ बारह साल का पेड़ कोई मानेगा नहीं मानेगा। और कोई खास नहीं, पानी देते हैं फिर भी कोई कवर नहीं करता। देखो कैसे बीमार हो रहा है, ये बीमार हो गया, ये भी बीमार हो गया अभी। अब इसको खोद के हम देखेंगे क्या होता है, फिर आप सभी को दिखाएंगे कोई वीडियो में। ये दोनों पेड़ अभी हमारा बीमार हो गया, ये ये दोनों पेड़, ये पेड़ सही है लेकिन धीरे धीरे इसमें भी बीमारी आ जाएगी, उसको नहीं सही करेंगे तो। और दोस्तों अगर ये बारह साल के पेड़ पे विश्वास नहीं मानोगे कि बारह साल का पेड़ है, क्योंकि जो है हम जब आए थे सन दो हज़ार चौदह में, उससे पहले लगा हुआ था, बारह में लगाया गया था पौधा, ठीक है, और अभी चल रहा है चौबीस। तो ये पेड़ है जो दोस्तों बारह साल वाला, और आपको दिखाते हैं आठ साल वाला पेड़ अभी हमारा कितना बढ़िया पेड़ चल रहा है आठ साल का, जैसे कि। और ये दोस्तों देखो आठ साल वाला पेड़ कितना बढ़िया है, कितना हाइट में गया, कम से कम सात से आठ मीटर में है, मतलब फीट में, बाकी दस से ऊपर हो गया। देखो कहाँ तक है ये, लगभग दस से ऊपर है, दस फीट से ऊपर है। पौधा देखो कितना बढ़िया ज़बरदस्त है, लेकिन फ़र्क इतना है कि वो काफ़ी हाइट पे है और ये काफ़ी नीचे है, ठीक है। बादाम देखो कितना बढ़िया पौधा है, फरा भी है, बहुत ज़बरदस्त बादाम था, खाया गया, अभी तोड़ रहे हैं हम इसको, बीन रहे हैं डेली। और उसके बाद में तोड़ के लोग बहुत खुश थे, बहुत खुश थे, खाए हैं जितना जो हिसाब से, है ना। और ये दोस्तों ये आठ साल का एकदम हंड्रेड परसेंट, क्योंकि मेरे हाथ का लगाया हुआ है, वो बहुत बढ़िया बादाम आया था, ख़त्म भी हो गया अभी, आधा ज़्यादा टूट गया, आधा इसका बाकी है। ये आठ साल के पेड़ में कोई नहीं बोला कि हाँ भाई आठ साल का नहीं, क्योंकि ये पौधा सही तरीके लगाया गया, क्योंकि मैं अपने कमर के बराबर गड्ढा खोदा था। इसको लगाने से पहले गड्ढा खोद के बढ़िया मिट्टी निकाल के उसके बाद दूसरी मिट्टी डाल के पाँच डाल के फिट फाट करके बढ़िया छोड़ दिए थे। फिर दिसंबर में हम लगाए थे, दिसंबर में लगाए थे, पानी कम दिए थे, बहुत बढ़िया पौधा चला था, ठीक है। क्योंकि बरसात हम लोग इधर जो है पानी की दिक्कत रहती है सऊदी अरब में, तो हम दिसंबर में लगाते हैं तो पानी एक बार डाल दो, पाँच छः दिन का फुर्सत हो जाता है। तो इसलिए हम दोस्तों दिसंबर में यहाँ पौधा लगाते हैं। दिसंबर में सऊदी अरब में लगाने से फ़ायदा रहता है क्योंकि हवा भी कम रहती है, दूसरी बात पानी कम देना पड़ता है। और ये आठ साल के पेड़ देखो, कोई नहीं बोलेगा कि हाँ ये आठ साल का नहीं है, क्योंकि पेड़ की मोटाई और फल भी बहुत ज़बरदस्त आया हुआ है। कोई भी पेड़ देख लो हमारा, ये कितना ज़बरदस्त पौधा है, एक दो तीन, ये बात का है। ये पौधा जो है अभी तीन साल का हुआ है, ये तीन साल पहले का है। ये भी तीन साल के हिसाब से बढ़िया, जो आपको दिखा है 12 साल का पौधा, उससे लाख गुना अच्छा है। तीन साल का ये भी अब की बार फल आया था, ये तीन साल का है, है ना। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह पौधा दोस्तों इसमें है। और ये सब जो है एक तीन साल का है, बाकी जो आठ साल के ज़बरदस्त बादाम आया हुआ है। ये अभी हम तोड़ेंगे इसको, लेकिन टाइम हमारे पास नहीं मिल पा रहा है, इसलिए नहीं तोड़ पा रहे हैं। मौसम भी ख़राब है, क्योंकि थोड़ा सा बारिश बूंद जो पड़ जाता है तो इसको नहीं तोड़ते हैं, क्योंकि जो है नीचे दोस्तों रखेंगे तो सूखेगा नहीं जल्दी, अगर पेड़ में जल्दी सूख जाएगा, इसलिए अभी नहीं तोड़ेंगे हम इसको। जब थोड़ा सा मौसम सही होगा तोड़ेंगे, बाकी जो नीचे गिरा उसको बीनते रहते हैं, एक दिन छोड़ के दिन हम बीनते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप भी दोस्तों अगर बादाम लगाना चाह रहे हैं दोस्तों सऊदी अरब में, तो दोस्तों जहाँ तक कोशिश करें कि दिसंबर में लगाएं, या तो फिर इस समय बारिश हो रही तो लगा दीजिए, क्योंकि इस समय बारिश हो रही, पानी पा जाएंगे आप, और ये आपके घर पे पानी है, कुएँ है, तो इस समय लगा सकते हैं दिसंबर में, इस समय कोई दिक्कत नहीं। और नहीं बाकी आप दिसंबर में लगाएं। और जो इंडिया से भाई वीडियो हमारा देख रहे हैं उनका जो है इस समय लगाने कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इंडिया में पानी बारिश हो रही है, पौधा आपके पास है तो लगा सकते हो। बस वहाँ पे लगाना दोस्तों जहाँ पे जो है पानी ना भरता हो। ठीक है, वैसे इंडिया में तो ज़्यादा पहाड़ी नहीं है, लेकिन पहाड़ी है तो भैया गड्ढा खोद के अच्छे तरीके से मिट्टी बना के फिर लगाना। और बाकी जो जहाँ पानी भरा वहाँ नहीं लगाना, नहीं तो पौधा दोस्तों सूख जाएगा, क्योंकि हमने लगाया था पौधा सूख गया हमारा। इसलिए दोस्तों बता रहे हैं आप सभी क्योंकि जहाँ पानी भरा हुआ है वहाँ पर नहीं लगाना है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों और कुछ अगर पूछना तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा। और आज के लिए इतना ही। और मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, और अपना ख्याल रखिए। आप सभी को फिर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।